नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में देखिए ये topi बनाई हमने छः साल के बच्चे के लिए, स्टाइलिश topi है। तो फुल वीडियो आप देखें, वीडियो अच्छा लगे तो Like Share ज़रूर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने fabric लिया है, डबल फोल्ड में रखा हुआ fabric है ये। तो ये 20 बाई 20 इंच का है, तो 20 इंच इसकी चौड़ाई है और 20 इंच इसकी लंबाई है। ये देखिए कुछ इस तरीके से डबल फोल्ड में 10 है, इसको खोलेंगे तो 20 आ जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इसको फोर फोल्ड करना है। ये fabric है, जैसे 20 बाई 20 का ये fabric है, तो हम इसको इस तरीके से फोर फोल्ड कर देंगे। अब मैंने लाइनिंग का एक सर्कल कट किया हुआ है, तो वो सर्कल हम इस पे रखेंगे। तो सर्कल के एक साइड से लंबाई मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए छः साल के बच्चे के लिए हम ये topi बना रहे हैं, तो साढ़े नौ इंच पर मैंने ये सर्कल कट किया है। इस तरीके से पूरा साढ़े नौ नौ इंच हमने यहाँ पर लिया है। आपका जो भी मेजरमेंट है आप उसके अकॉर्डिंग लें। बच्चे की मेजरमेंट आपको एक कान से टेप रखते हुए दूसरे कान तक नीचे तक लानी है और उसमें वन इंच प्लस करना है। तो इस तरीके से आप मेजरमेंट ले सकते हैं। जैसे और मेजरमेंट के मैंने ज़्यादा, इसमें मैं बॉक्स प्लेट बनाऊंगी, इसलिए मैंने fabric थोड़ा ज़्यादा लिया है, चार इंच एक्स्ट्रा लिया है। सोलह इंच मेरे बच्चे की एक कान से दूसरे कान तक की लंबाई आ रही थी। तो अब ये देखिए दो पट्टियाँ मैंने यहाँ पर ली हैं, तीन इंच इनकी चौड़ाई है और सोलह इंच इनकी लंबाई है। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ लंबाई चौड़ाई इस तरीके से। तो सोलह इंच मेरा मेजरमेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पर सोलह इंच रखी है, एक कान से लेके दूसरे कान तक। उसमें मैंने वन इंच प्लस करके लिया है, तो मेरा सोलह आया है टोटल। तो आप जैसे आपका पंद्रह आता है तो उसमें एक इंच प्लस कर लें, तेरह आता है तो उसमें एक इंच प्लस कर लें। तो इस तरीके से देखिए कंप्लीट मेजरमेंट fabric को कट कर लिया है हमने यहाँ पर। अब हम स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से हमें बनानी है। तो ये देखिए ये दोनों सर्कल हम लेंगे, लाइनिंग का और मेन fabric का, और चारों तरफ देखिए इनको एक बार हम सेट कर लेंगे और अच्छे से सिलाई चारों तरफ लगा लेंगे। तो कच्ची सिलाई आप यहाँ पर लगा सकते हैं। हम इन दोनों fabric को रोकने के लिए ये सिलाई यहाँ पर लगा रहे हैं। एक्स्ट्रा fabric है उसको इस तरीके से कट कर दीजिए। तो अब ये देखिए इसको डबल फोल्ड कर देंगे। बहुत आसान सा है और बहुत अच्छी ये topi है, तो आप इसको बच्चों को स्कूल वगैरह में भी पहना सकते हैं। तो बाहर भी पहनाएंगे तो बहुत अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो ट्राई ज़रूर करना। तो देखिए यहाँ से मैं ढाई इंच और ऐसे इस तरीके से लंबाई में साढ़े छः इंच पर निशान लगाऊंगी और यहाँ पर कट लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से जैसे मैंने लगाया है, तो डबल फोल्ड में है तो एक एक इंच का देखिए मैंने निशान लगाया है यहाँ पर चारों तरफ। ये देखिए निशान मैंने यहाँ पर इसलिए लगाए क्योंकि इस topi में हम बॉक्स प्लेट जो होती है वो बनाने वाले हैं, तो वो और भी सुंदर लगेंगी। ये देखिए तो एक एक इंच पर आप fabric को उठाती जाइए। आप आइडिया से भी बना सकते हैं, अगर किसी को दिक्कत होती है बनाने में, उसके लिए मैंने बताया एक एक इंच। मैंने इसमें थोड़े से में ही ड्रॉ किया है एक एक इंच, और बाकी आपको आइडिया से पूरी ये देखिए इस तरीके से मैं बना लूँगी।
लगभग एक एक इंच की बॉक्स प्लेटें हम डालेंगे तो हमारा जैसे सोलह इंच था लंबाई एक कान से दूसरे कान की, वो बराबर आएगी हमारी पट्टी के। अगर फिर भी आपकी कम ज़्यादा रहती है तो आप एक दो प्लेटें खोल सकते हैं, और अगर ज़्यादा लंबी लंबाई में ज़्यादा रहता है आपकी पट्टी से तो आप इसमें और भी प्लेटें दोनों साइड से एक दो एडजस्ट कर सकते हैं। और प्लेटों को भी आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए पूरे में मैंने यहाँ पर जहाँ हमने कट लगाया था छः इंच का, तो वो जो बीच वाला पार्ट है उसको हमें छोड़ देना है दोनों कट के, और बाकी में सभी में इस तरीके से प्लेटें बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से लुक आएगा इसका। ये देखिए अब ये प्लेटें इनके ऊपर अच्छे से एक बार आगे आगे से हम प्रेस लगा लेंगे। देखिए तो अच्छे से ये जम जाएंगी। तो मैंने देखिए प्रेस लगा ली है, सिर्फ आगे से लगाना है हमें, क्योंकि हम जब पट्टी लगाएंगे तो फिनिशिंग के साथ लगे। तो ये देखिए पट्टी मैं यहाँ पर मेजर कर रही हूँ, मेरी बिल्कुल बराबर आई है। और यहाँ से हमने जो निशान लगाया था देखिए कट का, जब हाफ सर्कल किया था तो अब इस इस निशान से ही यहाँ पर हम इसको कट कर देंगे। और बैक साइड में मैं दो प्लेटें यहाँ पर डालूंगी, क्योंकि थोड़ा सा मेरा, मैं जिस बच्चे के लिए बना रही हूँ उसके थोड़ा ढीला है। ये देखिए अगर आपके सही नाप आता है तो आप इसमें प्लेटें स्किप भी कर सकते हो और इसमें डाल भी सकते हो, दोनों ही चीज़ें हैं। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा इस तरीके से जो कट करने के बाद जो लुक आया है वो इस तरीके से आएगा। और जो हमने पट्टी ली थी देखिए तीन इंच चौड़ाई की और सोलह इंच लंबाई की, उसमें इस तरीके से निशान लगाना है। और एक पट्टी पे आपको फ्यूजिंग पेपर पेस्ट कर लेना है यहाँ पर। तो मैंने जो निशान बना रही हूँ उस पट्टी पर जो फ्यूजिंग पेपर पेस्ट किया हुआ है उससे क्या है थोड़ा सा ये कड़क रहेगा, आगे की जो डिजाइन हम बनाएंगे और बनने में भी सुंदर बनेगी, फिनिशिंग के साथ बनेगी। तो इस तरीके से निशान लगाएं और निशान पर ही हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। ये देखिए कुछ इस तरीके से एक्स्ट्रा fabric को दोनों साइड से कट कर देंगे, छोटे छोटे कट लगाकर इसको पलट लेंगे। देखिए अब जिधर गोलाई है उधर हमें किनारे किनारे से सिलाई लगाकर इसको अच्छे से रेडी कर लेना है। बिल्कुल फिनिशिंग के साथ किनारे से सिलाई लगानी है। ये देखिए ये हमने लगा दिया और नीचे से जो खुला हुआ पार्ट है उसको भी हम जॉइंट कर लेंगे यहाँ पर, ताकि इसको हम जब topi में लगाएं आगे तो बिल्कुल अच्छे से लगे। ये देखिए नीचे से भी हमने इसमें सिलाई लगा ली है। सिलाई हमें थोड़े से एरिया में लगानी है, ज़्यादा चौड़ाई की तरफ नहीं लगानी है। इस तरीके से देखिए इसको topi में जहाँ जहाँ हमने प्लेटें डाली है तो जितनी सिलाई हमने प्लेट में कवर की है उस सिलाई के ऊपर सिलाई लगाते हुए ये देखिए इसको अटैच कर लेंगे। आपका कोई भी कोई भी मेजरमेंट हो, मेथड सेम रहेगा, इसी तरीके से हमें बनानी है। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। और इसके ऊपर भी हमें ये देखिए प्रेस स्टिच यहाँ पर लगा देंगे ताकि अच्छे से दब जाएगा और जो आगे वाली डिजाइन वाला पार्ट है वो बिल्कुल फ्रंट की साइड एकदम सीधा हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, और चाहे तो आप इसके ऊपर प्रेस भी लगा सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से बना है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। अब हम इस तरीके से मोड़ेंगे। नीचे जो बांधने वाली पट्टी हमने डेढ़ इंच की कट की हुई है उसको मैं यहाँ पर अटैच कर दूंगी। और ये देखिए पहले मैं यहाँ पर एक ये ब्लू कलर की मैंने पट्टी को पलट कर इस तरीके से तैयार किया है। ये उरेब में नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट पट्टी मैंने बनाई है यहाँ पर। इसमें जो छोटे छोटे सी डिजाइन जो प्रिंट दिख रहा है उसी की मैचिंग का मैंने ये fabric लिया है और इस पे पट्टी लगाई है। आप इसको पट्टी को लगाना चाहें तो लगा भी सकते हैं और इसको छोड़ भी सकते हैं। ये सिर्फ मैंने इसका लुक और थोड़ा सा अच्छा आ जाए इसलिए मैंने ये पट्टी यहाँ पर ऐड की है। और इस पट्टी के ऊपर मैं बो लगाऊंगी तो वो अलग से दिखेगी, तो उसका इसका लुक बहुत सुंदर आएगा। तो आप आगे देखिए, ये देखिए पट्टी को दोनों किनारे से सिलाई हम यहाँ पर लगा लेंगे। और नीचे बांधने वाली डोरी भी देखिए मैंने यहाँ पर लगा ली है और इसमें बो है जो मैं हाथ से इसमें अटैच करूँगी। ये देखिए ये इसके ऊपर एक छोटा सा मैंने मोती लगाया हुआ है और इसको हाथ की सुई से अटैच करके बिल्कुल पक्का कर लेंगे। तो अब देखिए इसका फाइनल लुक। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.